Hello everyone, welcome to Aim Railway. आज हम मार्च के important days एंड उसके थीम्स पढ़ेंगे। देखिए, current affair SSC JE के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। टेन मार्क्स का current affair हंड्रेड परसेंट है। आपको सिर्फ इतना करना है कि current affair के जितने भी मेरे वीडियोस अपलोड हो चुके हैं, अभी तक दो अपलोड हो चुके हैं और दो जो है बोनस क्लासेस जो कि डेज एंड थीम्स पर है, और आज ये थर्ड क्लास है बोनस क्लास। इसके बाद जो है मैंने डिजाइन किए हैं एट क्लासेस। वो दस current affair के अगर आप क्लासेस दिल लगाकर कर लोगे और उसका जो पीडीएफ है वो डाउनलोड कर लोगे और रिपीट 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 पढ़ते रहोगे जब तक एग्जाम नहीं होती, मैं आपको गारंटी देती हूँ current affair में आपसे ज़्यादा मार्क्स कोई भी नहीं लेकर आएगा। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आज का क्या है, फर्स्ट ऑफ मार्च। आज मार्च 2020 के जितने भी important days एंड थीम्स है वो सब कुछ हम लोग यहाँ पे याद करेंगे। ठीक है, देखिए एक्चुअली हुआ क्या ना, लॉकडाउन की वजह से एग्जामिनर के पास कोई एज सच इतनी इंफॉर्मेशन नहीं है पूछने लायक, तो वो क्या करेगा, जनवरी से लेके मार्च तक ही इतना खोद खोद कर पूछेगा। तो मुझे ऐसा कहना है कि आप अगर किसी से पढ़ना नहीं चाहते हो, ठीक है, तो मार्च जनवरी से लेके मार्च 2020 तक के जो है मैगजीन्स मिल जाते हैं, डाउनलोड कर लीजिए। अगर आपको पैसे भी नहीं खर्चने हैं, डाउनलोड कर लीजिए, खुद से पढ़िए। खुद से पढ़ने का तो अभी फिलहाल टाइम नहीं, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है कि कोई अच्छा नहीं पढ़ा रहा है तो मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, आपके मार्क्स से ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, आप डाउनलोड करें वो मैगजीन्स और पढ़िए। ठीक है, हालांकि हम लोग जो है यूट्यूब पर बहुत सारे अच्छे अच्छे चैनल्स है, लेकिन वो पेड जो है आपको पीडीएफ एंड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। हमारे यहाँ पर फ्री कंटेंट प्रोवाइड होता है, तो आपको कभी भी डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिलेगी, कभी भी हम कंटेंट के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते हैं। तो देखिए, आप सिर्फ आपको करना क्या है, सब्सक्राइब करना है और इस वीडियो को लाइक करना है और शेयर करना है। आप लोग शेयर ही नहीं करते हो वीडियो को। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्या है, first of March. First of March को जो है जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे करके सेलिब्रेट किया जाता है। जीरो डिस्क्रिमिनेशन, डिस्क्रिमिनेशन का मतलब भेदभाव, ठीक है, और जेंडर इनइक्वालिटी के बारे में बताता है ये, गर्ल एंड वुमन को जो डिस्क्रिमिनेट किया जाता है उसके बारे में बताता है। ठीक है, तो क्या है ये जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। और फर्स्ट ऑफ मार्च को ही वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे, ठीक है, नागरिक सुरक-, नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे। तो इस साल की जो थीम थी, थीम देखते हैं, देखिए, civil defence and a first aider in every home. ठीक है, सिविल डिफेंस जो नागरिक सुरक्षा है वो घर से ही स्टार्ट होती है। ठीक है, first aider at every home, ये याद रखिए। फर्स्ट ऑफ मार्च को क्या मनाते हैं हम, जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। क्या करना ना, ऐसे एक अब खाना खा लिया, डिनर वगैरह हो गया ना, तो क्या करना है, एक रफ पेज लेना है। ठीक है, रफ पेज लेने के बाद आराम से बैठना है पंद्रह मिनट तक। पंद्रह मिनट तक क्या करना है, फर्स्ट ऑफ जैन से स्टार्ट करना है। जनवरी मंथ का स्टार्ट किया तो पहले फर्स्ट ऑफ जैन को कुछ मनाते हैं क्या, मतलब यू ना, मैं जब हम लोग प्रिपरेशन करते थे तब हम ऐसे ही करते थे, आ, ले लिया पेपर ले लिया डिनर के बाद, फिर लिखते थे कि जनवरी मंथ में कौन से इंपॉर्टेंट important days है, तो वो जब आप लिख कर निकालते हो तो डेज याद हो जाते हैं, फिर आपको काम बचता क्या है सिर्फ थीम याद करने का, और थीम किसकी याद करना है वो तो मैं आपको बता ही रही हूँ, ठीक है। तो आप ऐसे करना, ठीक है, एक रफ पेज लेना है, उस पर अपना जो है जो भी मंथ याद आता है, सपोज कोई भी मंथ याद आ रहा है, ऑल ऑफ सडन कोई मंथ याद आ गया, सपोज मार्च ही याद आ गया, तो मार्च के ही जो है डेज पूरे लिख कर निकालने हैं, ठीक है। थर्ड मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे, इसकी थीम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे और वेटलैंड डे की थीम हंड्रेड परसेंट एग्जाम में पूछता है, तो याद रखिए वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे की थीम जो है sustaining all life on earth, ठीक है। हर एक लाइफ को राइट है कि वो सस्टेन कर सके अर्थ पर। आप एनिमल, आप ह्यूमन बीइंग क्या हो, एनिमल ही हो, लेकिन इस आपके पास थोड़ा सा दिमाग ज़्यादा, इसका मतलब ये नहीं कि आप वाइल्ड लाइफ एनिमल को जो है परेशान करो, तो ठीक है। इसलिए जो है वो थर्ड ऑफ मार्च को वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे करके मनाया जाता है। उसकी थीम है sustaining all life on earth, ये याद रखिए प्लीज, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्थ ऑफ मार्च, ये तो बच्चे बच्चे को पता होगा कि इंटरनेशनल वुमेन्स डे करके सेलिब्रेट किया जाता है। तो आपको ये नहीं पूछेगा कब सेलिब्रेट करते हैं, आपको ये पूछेगा कि इस साल की थीम क्या थी। तो इस साल की थीम क्या थी, I am generation equality, I am generation equality, याद रखना। और एक बात, जब जीरो डिस्क्रिमिनेशन के बारे में पढ़ रहे थे हम, तो आर्टिकल 15 भी जानना जरूरी है, ठीक है। आर्टिकल 15 क्या कहता है कि प्रोहिबिशन करता है, ये प्रोहिबिट करता है किसी को भी डिस्क्रिमिनेट करना उसके सेक्स के बेसिस पे, उसके कास्ट के बेसिस पे, उसके रेस के बेसिस पे, उसके स्किन कलर के बेसिस पे, ठीक है। पहले कैसा होता था कि कोई आप किसी एक्स वाई जेड कास्ट से हो तो आपके हाथ का पानी नहीं पिया जाएगा, ऐसा होगा। आर्टिकल 17 क्या कहता है, आर्टिकल 17 कहता है प्रोहिबिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ठीक है। वो छुआछूत वाला जो होता था पहले कि उन्हें हाथ नहीं लगाना, उनके हाथ का पानी नहीं पीना, इस तरह का। तो आर्टिकल 15 और आर्टिकल 17 अच्छे से समझ लिया आपने, अच्छे से याद भी रखिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, fifteenth of March. Fifteenth of March को मनाया जाता है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे। हर कंज्यूमर का राइट होता है कि उसे जो प्रोडक्ट मिल रहा है वो हंड्रेड परसेंट नेचुरल या फिर सॉरी हंड्रेड परसेंट जो है जो पे कर रहा है वो उसकी पे करने के बाद ही उसे वो हंड्रेड परसेंट प्रोडक्ट मिल रहा है, इस तरह से, ठीक है। तो इस साल की थीम पूछेगा आपको, ठीक है। पंद्रह मार्च को होता है world consumer right day, theme है द सस्टेनेबल कंज्यूमर। क्या है, द सस्टेनेबल कंज्यूमर. नेक्स्ट बीस मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड स्पैरो डे, ठीक है, चिड़िया का दिन मनाया जाता है वर्ल्ड स्पैरो डे। अवेयरनेस फैलाने के लिए कि स्पैरो हमारे लिए कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हर एक स्पीसीज हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैंने आपको इन्वायरमेंट के क्लास में बताया था की स्टोन स्पीसीज, ठीक है। की स्टोन स्पीसीज का मतलब क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट स्पीसीज होती है। देखिए अगर शेर, शेर एक की स्टोन स्पीसीज है, अगर शेर ही मर जाए, शेर ही खत्म हो जाए, तो वो जा, जंगली जानवर जो होते हैं उन्हें खाने के लिए कोई बचेगा नहीं, ठीक है। और जंगली जानवर इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, इतने ज़्यादा बढ़ जाएंगे, फिर वो जो है घास खाने लगेंगे, ग्रास इतना ज़्यादा कंज्यूम करने लगेंगे कि ग्रास को बढ़ने के लिए जितना टाइम लगता है वो भी जो है कम पड़ने लग जाएगा। और फिर जब ग्रास ही नहीं आएगा तो फिर हमारे यहाँ पे फोटोसिंथेसिस के या फिर कहे तो जो क्या कहते हैं उसे लाइक वो जो चैन होती है फूड चैन ही खराब हो जाएगी और फिर अल्टीमेटली वो लोग मर जाएंगे और मरने के बाद फिर से इन्वायरमेंट खराब हो जाएगा। तो की स्टोन स्पीसीज मैंने एग्जांपल भी दिया था, अगर आपके घर में एक छोटा सा बच्चा है जो रोज you know खेलता रहता है, पाँच साल का बच्चा है और उसके पापा है अप्रोक्सीमेटली कुछ पच्चीस पच्चीस साल के समझो, ठीक है, अगर उस बच्चे ने कुछ खेला नहीं, कुछ किया नहीं तो घर चल जाएगा, लेकिन पापा ने, पापा ने अगर कुछ कमा कर नहीं लाए वो, वो पापा ने, तो घर चलेगा क्या? उसी तरह से की स्टोन स्पीसीज होता है कि लायन एक की स्टोन स्पीसीज है, उसी तरह से हर एक छोटे छोटा जीव जंतु भी एक की स्टोन स्पीसीज है। इसीलिए ट्वेंटियथ ऑफ मार्च को वर्ल्ड स्पैरो डे मनाया जाता है। आप जो है कोई भी सब्जेक्ट पढ़ो, हिस्ट्री पढ़ो, पॉलिटी पढ़ो, करंट अफेयर, उसको करंट अफेयर के साथ जब जोड़ोगे तभी आप सही मायने में जो है gk पढ़ रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे, ठीक है, वर्ल्ड फॉरेस्ट्री डे। इसके बारे में आपको ज्यादा नहीं पूछेगा, लेकिन हाँ आपको एक पूछता है फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ है इंडिया में। फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है नेशनल इंस्टीट्यूट हमारा, तो वो उसका हेडक्वार्टर देहरादून में है और हंड्रेड परसेंट यही क्वेश्चन पूछता है कि उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, तो आपको याद रह जाएगा कि ये देहरादून में है, ठीक है। और इस साल की थीम क्या थी? फॉरेस्ट एंड बायोडाइवर्सिटी। क्या थी? Forest and biodiversity. नेक्स्ट देखते हैं, जब मैं फाइव स्टार कर रही हूँ ना क्वेश्चंस या फिर फाइव स्टार कर रही हूँ डेज, वो तो हंड्रेड परसेंट आपको याद ही रखना है, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाटर डे। क्या मनाया जाता है? World water day. बच्चे क्या कंफ्यूजन कर देते हैं वर्ल्ड वाटर डे और वर्ल्ड अर्थ डे, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड अप्रैल को अर्थ डे मनाया जाता है और ट्वेंटी सेकेंड मार्च को जो है वर्ल्ड वाटर डे मनाया जाता है। तो इसमें कंफ्यूज कर कंफ्यूज हो जाते हैं, खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ऐसा कंफ्यूज नहीं होना है आपको, ठीक है। तो ट्वेंटी सेकेंड मार्च को मनाया जाता है वर्ल्ड वाटर डे और इस साल की थीम क्या थी? वाटर एंड क्लाइमेट, ठीक है, वाटर एंड क्लाइमेट, क्योंकि ये एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। पानी अगर नहीं होगा तो क्लाइमेट खराब हो जाएगा, क्लाइमेट खराब हो जाएगा तो पानी अगर पानी खराब हो जाएगा, you know interconnected चीजें हैं। तो ट्वेंटी सेकेंड मार्च को क्या मनाया जाता है? World water day. Five star है ये, प्लीज आप ये जो है याद कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Twenty fourth of March world tuberculosis day, ठीक है, टीबी डे करके मनाया जाता है, वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे। तो इस साल की थीम थी इट्स टाइम, ठीक है। अब ये टाइम आ चुका है, आपको मतलब आपको अगर कुछ इस तरह की बीमारी है तो प्लीज आप जाइए और इलाज कराइए इस तरह का, ठीक है। तो ये क्या था, ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मार्च को वर्ल्ड टीबी डे करके सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है, वर्ल्ड टीबी डे करके सेलिब्रेट किया जाता है, याद रखना।
ओके, यहाँ पे हमारे डेज खत्म होते हैं, मार्च के important days हमने आज पूरे कर लिए हैं और मैंने एक स्पेशल क्लास आपके लिए जो है डिज़ाइन की है, तो आप लोगों को मैं बताऊंगी कि रीजनिंग किस तरह से सॉल्व करनी है, ठीक है। हाँ, रीजनिंग किस तरह से सॉल्व करनी है, SSC JE की किस तरह से आप 50 में से 50 मार्क्स किस तरह से गेन करोगे, बिकॉज वो एक सब्जेक्ट है जिसमें आप 50 में से 50 मार्क्स गेन कर सकते हो, ठीक है। तो तब तक के लिए बने रहिए, please subscribe to my channel, share this video, like this video, और आपको ये वीडियो कैसे लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। Thank you.